इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Adtrol XT tablet एक पोषण पूरक है जिसका उपयोग उन लोगों में निम्न रक्त कैल्शियम के स्तर को रोकने या उनका इलाज करने के लिए किया जाता है जिन्हें अपने आहार से पर्याप्त कैल्शियम नहीं मिलता है। यह शरीर में कैल्शियम के स्तर में सुधार करता है। यह आपकी हड्डियों को मजबूत और स्वस्थ रखने में मदद करता है और ऑस्टियोपोरोसिस जैसे किसी भी हड्डी के विकार के जोखिम को कम करता है। कैल्शियम नसों, कोशिकाओं, मांसपेशियों और हृदय के सामान्य कामकाज के लिए भी आवश्यक है। इस संयोजन में अन्य विटामिन और खनिज होते हैं जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने में मदद करते हैं, शरीर के चयापचय में सुधार करते हैं और तंत्रिका तंत्र के समुचित कार्य में सहायता करते हैं। Adtrol XT tablet लेने से सामान्य स्वास्थ्य में सुधार होता है और जीवन की गुणवत्ता में सुधार होता है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Adtrol XT tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Adtrol XT tablet पाँच दवाओं calcium carbonate, vitamin D तीन, methylcobalamin, L methyl folate calcium और पायरिडॉक्सल पाँच फॉस्फेट से मिलकर बना है। कैल्शियम कार्बोनेट एक आहार पूरक है जिसका उपयोग तब किया जाता है जब आहार में कैल्शियम की मात्रा पर्याप्त नहीं होती है। विटामिन डी तीन विटामिन डी का ही एक रूप है। यह आपके रक्त में विटामिन डी के स्तर को बढ़ाता है। यह बदले में आपके रक्त में कैल्शियम के स्तर को बढ़ाता है, जिससे आपको भोजन से अधिक कैल्शियम अवशोषित करने में मदद मिलती है। मिथाइलकोबालामिन विटामिन बी बारह का एक रूप है जो शरीर में अपने लेवल में सुधार करता है, जिससे कुछ अनीमिया और नसों से संबंधित समस्याओं के इलाज में मदद मिलती है। एल मिथाइल फोलेट कैल्शियम और पायरिडॉक्सल पाँच फॉस्फेट पोषक तत्व पूरक हैं जो हमारे शरीर को आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करते हैं और समग्र स्वास्थ्य में सुधार करते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।